Friends, welcome to stock market with RS. So दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक बढ़िया शेयर लेके आया हूं, जिसके बारे में पहले बता दूं कि इस स्टॉक पे एक अधिग्रहण, प्रस्तावित अधिग्रहण लगा हुआ था, जिसकी वजह से इस स्टॉक के प्राइस काफ़ी ज़्यादा नीचे जा चुके थे और बेसिकली 300 का हाई बनाने के बाद इस स्टॉक का प्राइस नियर अबाउट पचास रुपए के नियर अबाउट आ चुका था। एक अच्छी खासी फार्मामेटिकली कंपनी है जे और एक बढ़िया प्रोडक्ट बनाने वाली कंपनी है जिसे हम कह सकते हैं, और पांच कंट्रीज में ये कंपनी काम करती है, अपनी सेल को पर, सेल करती है अपने प्रोडक्ट्स को। सो दोस्तों, इस पे एक मतलब कि अगर हम सिंपल लैंग्वेज में कहें तो एक बैन लगा हुआ था, जिसकी वजह से इसके शेयर के प्राइस लगातार नीचे गिर रहे थे। अब वो बैन हट चुका है और इस स्टॉक के जो प्राइस है वो बूस्ट हो रहे हैं, एकदम ऊपर जा रहे हैं और एक अच्छी खासी रिटर्न दे सकते हैं। अगर आप ऐसे टाइम में इस ऐसे ही कंपनीज पे इन्वेस्ट करें तो एक अच्छी खासी रिटर्न आपको मिल सकती है। सो दोस्तों, कंपनी की बात करते हैं, Sequent Scientific Limited. So Indian based integrated pharmaceutical company है जे, और एक जैसे कि बोल सकते हैं कि एनिमल्स के हेल्थ के रिगार्डिंग जे इंटीग्रेटेड डोजेस वगैरह या फॉर्मुलेशंस बनाती है, जिसकी वजह से आगे इसके रिगार्डिंग मेडिसिन वगैरह प्रोवाइड करवाती है ये कंपनी। अच्छी खासी कंपनी जिसकी हम पूरी फंडामेंटली जांच करेंगे कि ये कंपनी कैसी है और कैसा काम कर सकती है आगे। तो दोस्तों, अगर इसके फंडामेंटल्स की बात करें कि इसके फंडामेंटल्स कैसे हैं, तो मार्केट कैपेसिटी इसकी अठारह सौ इकतालीस करोड़ की मार्केट कैपेसिटी, आरओई 5.7 काफ़ी कम है, मैं भी कहता हूं कि काफ़ी कम है, जिसकी मेन वजह है अधिग्रहण। इस कंपनी में जो बैन लगा होता है उसकी वजह से इस स्टॉक का प्राइस लगातार पिछले दो साल से, डेढ़ दो साल से गिर रहा था, 300 से 50 तक के नियर अबाउट आ चुका था। सो दोस्तों, उसके बावजूद अगर आप देखें तो ये कंपनी ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री कह सकते हैं, बहुत कम कर्जा, 0.58% इस पे कर्जा है और फेस वैल्यू इसकी 2 चल रही है। डिविडेंड कंपनी ने दिया था लास्ट टाइम 0.67 का। <clears throat> तो आगे दोस्तों जो न्यूज आई थी वो मैंने आपको दिखाई है और इस पे एक दिन में 15% की बढ़ोतरी इस शेयर ने दी है। सो न्यूज भी मैंने इसमें ऐड कर दी, आप पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हैं। So Sequent Scientific share price the country is 14 days relative strength index came to 45.39। So दोस्तों 45.39 का इसका इंडेक्स चल रहा था और एक अच्छी खासी ग्रोथ ओवरफ्लो चल रहा है, जिसके बारे में अगर मैं आप सिंपली बता दूं कि अब जो इस स्टॉक का है वो ओवरफ्लो चल रहा है, मतलब कि जिस जितनी नॉर्मल इसकी जो परचेजिंग है शेयर की, जो लोग शेयर्स खरीदते हैं उससे बहुत ज़्यादा अब खरीद हो रहे हैं। उसकी वजह मैंने आपको बता दी थी कि अब इस पे जो बैन लगा हुआ था वो अब हट चुका है और आगे इसके शेयर के प्राइस के नियर अबाउट ढाई सौ, दो ढाई सौ तक जाने की पूरी उम्मीद है। सो दोस्तों, बात करेंगे इसके फाइनेंशियली की, रेवेन्यू की। अगर इसकी रेवेन्यूज की बात करें तो बैन के बावजूद इस कंपनी का जो रेवेन्यूज है वो लगातार ऊपर गया है, प्राइस इसका लगातार नीचे आ रहा है और इसका जो रेवेन्यू है कुल आमदन है वो लगातार ऊपर गई है दोस्तों। उसी के साथ फाइनेंशियली अगर नेटवर्थ की बात करें तो नेटवर्थ नियर अबाउट इसकी इक्वल ही रही है हर साल, जो साल वाइज है पिछले पाँच साल की है, मतलब पिछले पाँच साल में कंपनी में कुछ भी कमी नहीं आई है, हालांकि इस पर बैन लगा होता, बढ़ोतरी ही हुई है या इक्वलिटी ही रही है। सो दोस्तों, आगे इसकी बात करेंगे हम प्रॉफिट की। प्रॉफिट का चार्ट मैं आपके लिए लेके आया हूँ क्वार्टरली और ईयरली। सो दोस्तों, ये इसका प्रॉफिट का चार्ट है, जो साल वाइज का लेके आया हूं आपके लिए, जे इसके एड्स हो गए और जे दोस्तों इसकी होगी net profit, just wait, J company की होगी नेट प्रॉफिट। अगर आप जहां से देखें तो अच्छी खासी प्रॉफिट देती हुई कंपनी थी और इस 2022 में इसने 45 करोड़ की प्रॉफिट दी है अधिग्रहण के बावजूद। सो आगे उम्मीद जताई है कि ये अच्छी कंपनी, एक कंपनी अच्छी खासी प्रॉफिट दे सकती है। सो जे इसकी प्रॉफिट की बात की थी। सो जो दोस्तों तो जे इसका चार्ट है जो मेन देखने वाला है, ये पिछले एक साल का चार्ट है। जिसे हम बात करें तो नियर अबाउट 145 से जे पिछले एक साल की बात लगातार नीचे आता हुआ, बीच में ज़्यादा नीचे आया, फिर थोड़ा ऊपर गया, ऊपर जाने के बाद फिर उसके बाद लगातार नीचे जाता हुआ चार्ट दिखाई दे रहा है। मतलब कि कंपनी अगस्त 2022 से लगातार नीचे ही आ रही है। जिन्होंने तब इन्वेस्ट किया था भाई उनका पैसा अच्छा खासा नीचे जा चुका है। मगर जहां से अगर आप चार्ट को ध्यान से देखो तो जब से अधिग्रहण इसमें खत्म हुआ, नियर अबाउट सिक्सटी, फिफ्टी, सिक्सटी के नियर अबाउट था, उससे इस स्टॉक का प्राइस जहां से जो मेन बात देखने वाली है एकदम ऊपर जाना शुरू हो चुका है। जैसे आप देखते हैं सीधी लाइन हो गई है भाई, अब वो वाला काम इस पे हो सकता है। मैं ये नहीं कहता कि होगा ही, हो सकता है दोस्तों, अच्छी खासी आमदन ये आपको दे सकता है। सो जे इसका एक साल का चार्ट था, इसी के साथ इसके तीन से पांच साल का चार्ट देखेंगे। सो दोस्तों जे इसका पांच साल का चार्ट है, जिसे आप देख सकते हैं कि इसने एक अच्छा खासा बूस्ट करके हाई बनाया था 300 के नियर अबाउट, 300 के नियर अबाउट हाई बनाया था। उसके बाद इस पर जो अधिग्रहण लगा उसके बाद जे स्टॉक का प्राइस लगातार नीचे आता हुआ। सो दोस्तों अब मैं आपको इन्वेस्ट करने के लिए इसलिए भी कह रहा हूं क्योंकि जे प्राइस इसका बेस प्राइस है, ये बहुत समय से इसी बेस प्राइस पे काम कर रही है कंपनी, चल रहा है, मतलब कि इससे नीचे जाने की वैसे भी उम्मीद नहीं है, 50 के नीचे इस स्टॉक का प्राइस नहीं जाना चाहिए इसके जो चार्ट के अकॉर्डिंग है, क्योंकि जे इसका बेस प्राइस चार्ट था। उसके बाद कंपनी ने जो ग्रोथ की वो नीचे आ गई। अब जो उस पर इशू चल रहे थे, जो प्रमोटर्स के साथ इसके थोड़े इशू भी चल रहे थे, तो उसके बाद उसके प्राइस का स्टॉक का प्राइस नीचे आ चुका, मगर अब वो अपने बेस प्राइस पे आ गया और जहां से अब जो अधिग्रहण खत्म हो चुका, सो जहां से एक अच्छी खासी बूस्ट आपको दे सकता है और एक अच्छी खासी इनकम आपको दे सकता है। सो दोस्तों सो ये था इसका चार्ट जो मैंने आपके लिए लाया था। अच्छी खासी कंपनी, आप इसको अपनी वॉच लिस्ट में ऐड जरूर करें और जब भी आपको सही समय लगे तो प्लीज़ इन्वेस्ट कर सकते हैं आप। सो दोस्तों लास्ट में वही वीडियो अच्छी लगी तो please subscribe the channel and खुद की research जरूर करें। Thank you so much.